देश में स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता तेजी से बढ़ती जा रही है, खासकर युवा जो है वो अपने दिल और शरीर को तंदुरुस्त रखने के लिए जिम में पसीना बहा रहा है। वहीं बुजुर्ग जो है वो गार्डन में योगाभ्यास करते नजर आते हैं। लेकिन दूसरी ओर एक और चौंकाने वाली रिपोर्ट भी सामने आती है कि सबसे अधिक युवा ही दिल के मरीज सामने आ रहे हैं। आ, कल यानी बुधवार को विश्व हृदय दिवस है और इस अवसर पर हम डॉक्टर भरत रावत से चर्चा करने के लिए पहुँचे हैं, ख्यात कार्डियोलॉजिस्ट हैं, कि कैसे अपने दिल को तंदुरुस्त रखा जाए, क्या हमारी दिनचर्या हो, क्या खान पान हो, किस तरीके से हम अपने दिल को हमेशा जमा बना रख सकते हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में। आ, हम देख रहे हैं पिछले कुछ सालों से युवाओं में हृदय की बीमारी लगातार तेजी से बढ़ती जा रही है, क्या कारण इसके आप समझते हैं?
ये आपने बिल्कुल सही बात करी है कि खासतौर से भारत देश में और साउथ एशिया में जो यंग पॉपुलेशन है उनमें निरंतर हार्ट डिसीज़ की संभावना बढ़ती जा रही है। पिछले 20 वर्षों में ये संख्या करीब करीब 40 गुना 40 टाइम्स बढ़ी है। ये एक साउथ इंडियन स्टेट का डेटा है और इसके जो प्रमुख कारण हमारे सामने आए उसमें से दो हैं। एक है कि स्मोकिंग या तंबाकू का उपयोग और दूसरा है तनावपूर्ण जीवन। और इस तनावपूर्ण जीवन की वजह से, जैसे कि अभी आपने बताया कि वो जीवन जो है वो अस्त व्यस्त हो जाता है। खाने पीने से लेकर एक्सरसाइज करना या अच्छी नींद सो पाना, ये सब मुश्किल काम हो जाते हैं। और ये कारण है कि यंग पॉपुलेशन के अंदर हार्ट डिसीज़ बहुत बढ़ रही है। पिछले हफ्ते ही हमने तीन ऐसे मरीजों का हृदयघात से इलाज किया जिनकी उम्र 22 से 24 वर्ष की थी। अब आप बताएँ, जब आप एक 25 या 24 वर्ष के बालक का हार्ट अटैक का इलाज करते हैं तो किन किन शब्दों में आप उनके मम्मी पापा को समझाएँगे कि आपके बेटे को हार्ट अटैक हुआ है? अगर उसकी शादी हो चुकी है तो उसकी छोटी सी वाइफ को आप क्या बताओगे कि हार्ट अटैक के बाद का जीवन किस तरह से होता है? तो ये वास्तव में एक गंभीर मामला है और मुझे लगता है कि सभी हमारे युवा दर्शकों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो अपने आप को ये ना समझें कि अभी तो मैं बहुत छोटा हूँ और अभी तो मुझे इस तरह के रोग नहीं होंगे।
सर, क्या आधुनिक जीवन शैली इन सब के लिए जिम्मेदार है या जो हम मेहनत करते थे पहले वो मेहनत कम हो गई जिसका असर दिल पर पड़ने लगा है?
ये आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये जो आधुनिक जीवन शैली है उसी का कारण यह है कि हम हर चीज़ अब हमारी पहुँच में है, हमको कोई चीज़ के लिए उठना नहीं पड़ता है, कुछ परिश्रम नहीं करना पड़ता है और इस चीज़ का शरीर पे जो हमारा जो शारीरिक परिश्रम था वो तो घटा ही है, उसके साथ साथ ही जो मानसिक तनाव है वो बहुत बढ़ गया है। ये चीज़ बिल्कुल स्पष्ट है कि जब आपका शरीर चलता है तो मन कम चलता है और जब शरीर नहीं चलता है तो मन ज़्यादा चलता है और जब आपका मन ज़्यादा चलता है या दिमाग ज़्यादा चलता है तो उसमें विचार ज़्यादा आते हैं और उन विचारों की अधिकता आपके तनाव का कारण बनती है, एंग्जाइटी का कारण बनती है। उस एंग्जाइटी को तोड़ने के लिए फिर आप अलग-अलग तरह के एडिक्शंस लेते हैं। आपको तंबाकू चाहिए, आपको स्मोकिंग चाहिए, आपको अल्कोहल चाहिए, आपको लेट नाइट पार्टीज चाहिए। तो ये सब के सब जो हैं उसके पीछे का कारण यह है कि हम कहीं ना कहीं पूरी तरह से रिलैक्स नहीं हो पाते हैं, हम विचारों की अधिकता में रहते हैं। मैं कई बार अपने टॉक्स में ये भी कहता हूँ कि आजकल हृदयघात से ज़्यादा विचाराघात हो रहा है, बहुत ज़्यादा सोच रहे होते हैं हम लोग और ये विचारों की अधिकता का एक प्रमुख कारण हमारी शारीरिक निष्क्रियता भी है। और अगर हम अपनी जीवन शैली को इस तरह से समझें, जैसे कि अपने आप को फिजिकली एक्टिव रखें और जैसे हमारे बुजुर्ग रहते थे अपने काम स्वयं करें और उसमें शर्म न माने कि मैं पैदल जाके अपना काम कर लूँगा या साइकिल पे जाके अपना काम कर लेंगे, तो मुझे लगता है कि इन छोटे-छोटे प्रयासों से भी हम अपने को बचा कर रख सकते हैं।
लेकिन आपने कहा कि विचाराघात हो रहा है, इस समय एक और आघात हम देख रहे हैं, डिजिटल जो प्लेटफॉर्म है वो कहीं ना कहीं हमारे हृदय को कमज़ोर करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। क्या इस इस बार भी जो विश्व हृदय दिवस मनाया जा रहा है उसका एक टॉपिक भी ये, एक स्लोगन भी ये दिया गया है कि डिजिटल प्लेटफॉर्म कितना नुकसानदायक है, आप क्या मानते हैं इसमें?
देखिए, इस वर्ष विश्व हृदय दिवस पर जो टॉपिक दिया गया है वो यही है कि डिजिटल मीडिया का हम दिल से संबंधित रोगों के लिए किस तरह से उपयोग कर सकते हैं। तो डिजिटल मीडिया वास्तव में एक बहुत पावरफुल मीडिया है और आसानी से पहुँच में है, सस्ता है, आसान है, सब लोगों के पास उपलब्ध है। लेकिन इसके दुष्परिणाम हो सकते हैं, जैसे अभी आपने कहा लत पड़ सकती है, ओवर यूज़ हो सकता है, एडिक्शन हो सकता है। और यही नहीं बल्कि जब आप डिजिटल मीडिया को अपने डॉक्टर का दर्जा दे देते हो, जब आप अपने लक्षण डिजिटल मीडिया में खोजने लगते हो, जब आप गूगल को अपना टीचर बना लेते हो, अपना डॉक्टर बना लेते हो, ये बहुत बड़ी गलती हो सकती है। दोस्तों, मैं आप सभी को समझाना चाहता हूँ कि मेहरबानी करके आप अपने डॉक्टर को रिप्लेस नहीं करें, क्योंकि ये गूगल महाशय जो हैं वो आपको डरा देंगे। अगर आपने उसमें डाला कि छाती का दर्द, तो सीधा आएगा उसमें कि हार्ट अटैक हो सकता है, जबकि वास्तविकता यह है कि 100 में से 90 मरीज जो छाती के दर्द को लेकर इमरजेंसी में पहुँचते हैं उन्हें दिल से संबंधित कोई बीमारी नहीं होती। तो मैं अपने मरीजों को ये भी कहता हूँ कि डिजिटल मीडिया का ज़रूरत से अधिक उपयोग करना ठीक नहीं है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि अगर आप कुछ अच्छा पौष्टिक खाना खा रहे हैं, आपने कुछ अच्छा बनाया है जो स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, या आप अपनी अच्छी एक्सरसाइज कर रहे हैं, सैर सैर कर रहे हैं, वॉकिंग कर रहे हैं, तो आप अपने फ़ोटो लेकर अपने परिवार दोस्तों के अंदर अगर भेजेंगे तो निश्चित तौर पे आपके बच्चों को, आपके परिवार लोगों को आप मोटिवेट कर सकते हैं, इंस्पायर कर सकते हैं, उन्हें अच्छा लगेगा।
मोटिवेशन। सर, ये तो हुई आ, कारण, दिल की बीमारियों के जो कारण सामने आ रहे हैं। अब अगर हम इनके निदान पर बात करें तो निदान के वो आसान कौन सी भाषा होगी जो एक आम आदमी भी, ग्रामीण व्यक्ति भी आ, बिल्कुल आसानी से समझ पाए कि वो अपने दिल को तंदुरुस्त कैसे रखे?
ये एक बहुत ही प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपने पूछा है। सभी दर्शकों को मैं एक आज फॉर्मूला बताना चाहता हूँ। अंग्रेजी का शब्द M A D E, made, ये हो सकता है आपके लिए एक अच्छे स्वस्थ दिल का एक मंत्र। तो दोस्तों क्या है ये M A D E? M का मतलब है मेंटल रिलैक्सेशन, ए का मतलब है अवॉइड एडिक्शंस, डी है डाइट कंट्रोल और E exercise. M A D E. आए संक्षेप में हम बात करते हैं। एम का मतलब कि मेंटल रिलैक्सेशन, हम मानसिक रूप से तनावग्रस्त न रहें, दिन में आठ दस बार हंसें, अच्छी नींद की व्यवस्था करें, छोटी-छोटी बातों पे अपना मूड खराब ना करें, बुराइयां करने में हम कंजूसी करें, खराब मैसेजेस को और भड़काऊ मैसेजेस को फॉरवर्ड ना करें। आप अपने को कम से कम ज़रूरतें वाला व्यक्ति बनाने की प्रयास करें, अपने बाहरी संसार के अंदर अपनी ज़रूरतें बहुत ज़्यादा ना बढ़ाएं, कंपटीशन और होड़ में ना रहें। अगर आप ये सब काम करेंगे, छोटी-छोटी बातों पे मुस्कुराएं, तो निश्चित तौर पे आपका दिल भी मुस्कुराएगा। तो वो हुआ मेंटल रिलैक्सेशन। इसमें प्राणायाम और ध्यान भी आपकी मदद कर सकते हैं। दूसरा है अवॉइड एडिक्शंस। किसी भी तरह के दोस्तों एडिक्शन से बचें। खास तौर पे जो यंग लोग देख रहे हैं, मैं आपको कहना चाहता हूँ तंबाकू, बीड़ी, cigarette, alcohol, late night dinners, इन सब चीज़ों के एडिक्शन से, जैसे अभी बताया सोशल मीडिया, किसी भी चीज़ के एडिक्शन से बचें। तीसरा है डाइट। अब इंदौरी हैं तो अब मैं
स्वाद के जबान पर उनके चस्का तो रहता ही है और बिना चटपटा खाए पिए वो मानते भी नहीं है।
तो मुझे चटपटा खाने या खिलाने से बहुत ज़्यादा परहेज नहीं है, आप चटपटा खाएं, लेकिन देखिए अगर एक सेंटेंस में कहना चाहता हूं तो मेरा वो सेंटेंस है कि घर का बना खाएं। क्या होता है दोस्तों कि अधिकतर चीज़ें जो हानिकारक होती है वो वो हानिकारक होती है जो या तो प्रोसेस्ड है या तो नकली है। अब जो भी आप सामान बाजार से खरीद रहे हैं वो या तो प्रोसेस्ड है या तो नकली है निश्चित तौर पे।
तो आप ये मान के चलिए कि हम सब बाहर का खाते हैं। आप कहेंगे कि हम तो बाहर का नहीं खाते हैं। तो मेरा आपसे प्रश्न है कि ब्रेड घर की है कि बाहर की है? बिस्किट घर के हैं कि बाहर के हैं? सेव नमकीन घर की है कि बाहर की है? मिठाइयों के डिब्बे, अब सर्दियों का मौसम आएगा, गजक, तिल पपड़ी, रेवड़ी, ये घर की है कि बाहर की है? तो जो खाएँ, घर का बना हुआ खाएँ, आपको सेव नमकीन खानी है, चटपटा खाना है, घर पे बना के खाएँ। कुकीज़, पेस्ट्रीज, केक, मैं महिलाओं को कहना चाहता हूँ, आप अपने जियाजी को, जियाजी एक तो मेरे हाथ से और लड्डू खाना ही पड़ेगा, एक रसगुल्ला तो, अरे तुम्हारे जियाजी खुद ही लड्डू जैसे गोल गोल हो गए और उनको खिला खिला के क्यों आप मोटा करना चाह रहे हो? लेकिन सासू माँ भी ऐसी होती है, वो अपने जवाई के पीछे पड़ जाती है, जवाई साहब आज तो खाना ही पड़ेगा आपको। तो मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ कि अपने रिश्तेदारों को, अपने मित्रों को खिला खिलाकर आप बीमार करने का प्रयास न करें। और ये आपका प्यार का प्रदर्शन नहीं है, ये हमारी अज्ञानता है। तो हमको ये सोचना है कि शाम का खाना कम और जल्दी खाएँ। जिन घरों के चौके जल्दी उठ जाते हैं दोस्तों, वहां पे बीमारियां कम होती हैं। छः साढ़े छः बजे अपना भोजन कर लें और मीठे से भी तौबा करें, मीठा बहुत कम करें। आपको अगर तेल लेना है तो सरसों का, मूंगफली का, तिल का, कच्ची घानी का तेल लें। अगेन रिफाइंड तेल ना लें, शुद्ध घी ले सकते हैं एक या दो छोटे चम्मच। तो इस तरह से आप खाने पीने में ध्यान रखकर अपने को आप स्वस्थ रख सकते हैं। और अंत में है E exercise, M A D E, ये अंग्रेजी का शब्द है। तो ई का मतलब नियमित रूप से आप 40 मिनट की एरोबिक एक्सरसाइज करें, ब्रिस्क वॉक करें, साइकिल चलाएं। हफ्ते में दो बार मसल्स की एक्सरसाइज करें, प्लैंक, पुशअप, स्क्वाट्स, वेट्स और प्राणायाम वगैरह तो आप नियमित रूप से रोज करें।
लेकिन इसमें देखने में आता है कि डॉक्टर की सलाह के बाद कई लोग ओवर एक्सरसाइज कर लेते हैं और उसके बाद फिर उन्हें अन्य बीमारियाँ घेर लेती है और हार्ट पर तो उसका असर होता ही है।
ये बात सही कह रहे हैं आप, ओवर एक्सरसाइज से बचना चाहिए। जैसे कि मैंने बताया, अगर आप हफ्ते में पाँच दिन 40 मिनट एरोबिक एक्सरसाइज करते हैं, ये आपके लिए बहुत है। ज़रूरत से ज़्यादा एक्सरसाइज करने से कोई एडिशनल एडवांटेज आपको नहीं मिलता है। कई बार आपको एक्सरसाइज का भी एडिक्शन हो जाता है। किसी समय हमें भी ये एडिक्शन था और हमने भी कुछ बातें सीखी हैं और अब एक न एक तरीके से उसको बैलेंस करने का हम प्रयास कर रहे हैं। आपसे भी मैं यही निवेदन करना चाहता हूँ कि जो भी चीज़ करना चाहें उसको मॉडरेशन में करें, आप स्वस्थ रहेंगे।
सर, एक ब्रिटेन के फिलोसोफर आए थे इंडिया में, उन्होंने जाने के बाद यहाँ से बुक लिखी और उस बुक के जो पहले पन्ने थे उन पे लिखा कि in India every person is a doctor. तो ये जो सलाह मिलती है, ये जो डॉक्टरों के जो दूसरे डॉक्टर्स सलाह देते हैं, वो कितनी हानिकारक होती है?
बहुत हानिकारक है। मैं सभी लोगों से निवेदन करता हूँ कि मेहरबानी करके अपना एक फैमिली फिजिशियन, अपना एक डॉक्टर चुन के रखें। पहले कितना अच्छा होता था कि आपके घरों के अंदर एक फैमिली डॉक्टर होता था, वो आपके घरों के बारे में, घर के बारे में, सबके बारे में जानता था। आपके जीन्स कैसे हैं, आपका पारिवारिक, आपकी ससेप्टिबिलिटी कैसी है, सबका नेचर कैसा है, खाना पीना कैसा है, वो सब जानता था और उसकी सलाह से हम दूसरे डॉक्टर को दिखाते थे। अब ये हो गया है कि हम सीधा सिर दुखता है तो न्यूरोलॉजिस्ट के पास, छाती में दर्द हुआ कार्डियोलॉजिस्ट के पास। मुझे लगता है ये भी गलत है। तो न तो आप सुपर स्पेशलिस्ट के पास डायरेक्टली जाएं और न ही आप दूसरे सभी लोगों से अपनी राय मांगते रहें। आप अपने फिजिशियन पर, जनरल फिजिशियन पर भरोसा रखें और उन पर भरोसा करके उनके मार्गदर्शन से अपना इलाज कराएं। आपको बिल्कुल आवश्यकता से कम और आवश्यकता से अधिक दोनों ही स्थितियों से बचने की जरूरत है।
सर, आपके स्पीच बड़े मज़ेदार होते हैं, लोगों को जल्दी एक्सेप्टेबल होते हैं। लास्ट आपसे जानना चाहेंगे कि अपने हृदय को तंदुरुस्त करने के लिए आपने मेड तो बताया ही है, लेकिन वो कौन सी दो बातें हैं जो आपको अपने जीवन में हमेशा करनी चाहिए?
अगर मुझे दो बातें कही जाएं दोस्तों, तो पहली बात तो यह है कि आप अपने दिल की सुने। दूसरों की सुनने में, दूसरों की होड़ में आप अपना चैन खो देते हैं। आपकी दिल की रिक्वायरमेंट्स बहुत कम है। छोटी छोटी बातों पे दिल मत दुखाओ, तुमने मेरा दिल तोड़ दिया, तुमने बात दिल पे ले ली, तुम्हारा दिल जो है उसका काम सिर्फ धक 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 करने का है, सिर्फ उसको वही करने दो। तो पहला तो यह है कि आप अपने दिल की सुने और अपने दिल को आसानी से किसी की बात से हताहत न होने दें। और दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूं दोस्तों कि आप अपने पूरे परिवार के लिए एक इंस्पिरेशन बनिए, एक ऐसा जीवन जिए कि आपके घर वाले, आपके भाई बहन, आपके मम्मी पापा, आपके दोस्त सभी आपका एग्जाम्पल लेकर आपसे कुछ सीखकर अपने आप को भी स्वस्थ बना सकें। क्योंकि अगर आपके निकट के जो आपके घर वाले हैं, जो आपके साथ रहते हैं, अगर उनमें से किसी को भी कुछ अगर समस्या होती है तो ये आपके लिए भी एक बड़ी समस्या बन जाएगी। तो ख़ास तौर पे मैं बच्चों से कहना चाहता हूँ कि मेहरबानी करके अपने पिताजी माताजी से पूछें कि आपने अपना बीपी कब जांच कराई, आपने अपना शुगर का जांच कब किया। आप अपना नियमित एक्सरसाइज, वॉकिंग करना शुरू करें। आइए हम इस तरह से त्योहारों को सेलिब्रेट करें जिससे कि हम एक दूसरे को और स्वस्थ रखने में मदद करें, न कि स्वस्थ स्वास्थ्य को और ख़राब कर दें।
बिल्कुल ठीक कहा सर आपने। जिस तरीके से इंदौर स्वच्छता में नंबर वन है पिछले चार साल से, प्रयास ये किए जा रहे हैं कि स्वास्थ्य में भी नंबर वन हो, तो ये जो नियमित एक्सरसाइज है वो लोगों को ज़रूर नंबर, देश को, इंदौर को ज़रूर नंबर वन करेगी।
मुझे लगता है कि ये जो आप प्रोग्राम कर रहे हैं इससे भी बहुत फ़ायदा होगा और मुझे पूरा विश्वास है कि अब जो ये विश्व हृदय दिवस आ रहा है, इसके प्रोग्राम की वजह से बहुत सारे लोग अपने जीवन शैली को थोड़ा ना थोड़ा बदलेंगे, जिससे कि उनका दिल आपको बहुत बहुत धन्यवाद देगा।
तो बिल्कुल डॉक्टर साहब का कहना है कि दिल की सुनिए और मेड एम ए डी ई यानी कि मेंटल स्ट्रेस हटाइए, डाइट पे कंट्रोल रखिए, एडिक्शन से दूर रखिए और नियमित व्यायाम करते रहिए तो आपका दिल हमेशा जमा रहेगा। मेरे सहयोगी नारायण जोशी के साथ प्रवीण सावंत, DIGIANA NEWS, इंदौर।